News Jungal, छिपेगा नहीं छपे।
नमस्कार, मैं वंशिका शुक्ला स्वागत करती हूँ आपका News Jungal में। दोस्तों, आज हम मौजूद हैं अपनी जनता के बीच। हम सभी को पता है कि 13 मई को 2024 को कानपुर में मतदान होने वाला है, जिसकी जोरों शोरों से तैयारी चरम पर है। तो आइए जानते हैं साकेत नगर के लोगों से कि क्या कहना है उनका, कैसा मूड है उनका। नमस्कार भैया।
नमस्कार।
अ, थोड़ा तेज बोलेंगे?
नमस्कार।
क्या नाम है आपका?
आसिफ खान।
आसिफ। आसिफ जी, क्या मूड है आपका इस चुनाव को लेकर के? आपको क्या लगता है कि किसकी सरकार बनेगी?
सरकार तो भाई यहाँ पे दोनों पल्ले भारी हैं।
अच्छा।
कांग्रेस का भी मतलब अच्छा है और भाजपा का भी पर्सन सही चल रहा है। तो इस तो वोटिंग के समय पता चलेगा किसका पल्ला भारी है, किसका हल्का है। अभी
लेकिन मैं आपसे ये जानना चाहती हूँ, जैसे आपने कहा कि दोनों का पल्ला भारी है, दोनों में से किसी की भी सरकार बन सकती है, तो मैं आपसे ये जानना चाहती हूँ कि विकास के नाम पर कौन सी सरकार सबसे ज़्यादा आगे आई है?
विकास देखिए, जिस टाइम पे, इस टाइम पे जैसे मोदी सरकार है, विकास मोदी सरकार में ज़्यादा ही हुआ है।
जी।
विकास ज़्यादा हुआ है, उस हिसाब से जैसे पुल हैं, बहुत सी चीज़ें हैं मोदी सरकार, मगर महँगाई भी ज़्यादा है। महँगाई भी जिससे आदमी थोड़ा परेशान है।
तो आपका कहना है कि महंगाई ज़्यादा है, इस वजह से कांग्रेस का पलड़ा भारी है, कांग्रेस आ सकती है।
हो सकता है।
अच्छा जी। और मैं ये कहना चाहती हूँ कि जैसे कि काफ़ी लोगों ने ये बोला है कि बीजेपी आएगी तो अ, बाबरी मस्जिद को तोड़ करके, मतलब बाबरी राम मंदिर तो रहेगा अगर बीजेपी आएगी, कांग्रेस आता है तो बाबरी मस्जिद फिर से बनेगी। आपका इसमें क्या कहना है?
ये सब गलत बात है, ऐसा कुछ होना नहीं ना।
अच्छा।
जो जहाँ पे है वो वहीं पे रहेगा, कुछ बनना ही नहीं ना। ये है जो मस्जिद की जगह है वहाँ पे मस्जिद बन सकती है, बाकी उसके अलावा कुछ नहीं होगा। ये तो नेता नगरी है, उसमें आदमी कुछ भी कह सकता है कि मस्जिद टूट जाएगी, दोबारा मस्जिद बनेगी, ऐसा कुछ नहीं ना। अगर बनना होता तो टूटती ही नहीं, सीधी बात है।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। नमस्कार भैया, क्या नाम है आपका?
नमस्कार। पंकज सिंह।
हाँ जी, पंकज।
पंकज सिंह।
पंकज जी, क्या मूड है आपका चुनाव को लेकर के? क्या लगता है आपकी बार किसकी सरकार बनेगी?
फिलहाल हम लोग तो मोदी जी को ही चाहेंगे।
क्यों चाहेंगे मोदी जी को? क्या किया है मोदी जी ने इतने सालों में जो आप मोदी जी को ही चाहते हैं कि मोदी जी आए?
हमने जहाँ तक कि जहाँ पहले मोदी जी की सरकार थी वहाँ मैं गया, वहाँ जैसे मैंने डेवलपमेंट देखा, हर एक चीज़ देखी, तो मैं वही चाहता हूँ कि हमारे कानपुर में यूपी में भी आए और वैसे ही डेवलपमेंट यहाँ पर भी हो।
किस तरह का डेवलपमेंट देखा? रोड हाँ हाँ।
सड़क को देख के लेना चाहें, सड़क देख लीजिए, और विकास के तौर पे देखना चाहें तो काफ़ी आगे हद तक की हर एक चीज़ है।
मतलब आपका कहना है कि सड़कें अच्छी हुई हैं, पुल अच्छे हुए हैं, तो इसलिए बीजेपी सरकार आनी चाहिए। कांग्रेस को लेकर के आपका क्या कहना है?
उस समय इतने बड़े थे नहीं जो कांग्रेस के बारे में समझ सके। आप बड़े हैं तो जो चीज़ देख रहे हैं तो उसी चीज़ पे हम भी कह रहे हैं।
मतलब जब तक आप बड़े हुए तब तक बीजेपी आ गई थी। नमस्कार भैया, क्या नाम है आपका?
नमस्कार मैम। दीपक सिंह।
दीपक जी, क्या लगता है कैसा माहौल चल रहा है चुनाव का?
कोई माहौल नहीं, हवा वाला माहौल है, चार सौ प्लस सबकी आ रही है कोई मोदी जी की।
तो मतलब आप फुल कॉन्फिडेंस के साथ?
जी। फुल कॉन्फिडेंस, चार सौ कोई नहीं कोई नहीं हरा सकता इन्हें, गारंटी।
क्यों क्यों 400 पार होगी अब की?
पहले ये बताइए इनका प्रधानमंत्री का चेहरा कौन है कांग्रेस की तरफ से? गठबंधन सरकार में इनका प्रधानमंत्री बनेगा कौन? मान लो जिसका समर्थन ज़्यादा हुआ उसने कह दिया मैं बनूंगा, उसने कह दिया मैं बनूंगा।
हम्म
अगर इसका समर्थन खींच लेता तो राहुल गांधी पीएम कैसे बन सकते हैं? पहले तो आपस में लड़ेंगे मरेंगे थे सबके सब, पहले तो आपस में खिचड़ी पकाएंगे ये।
हम्म हाँ हाँ।
इनका महीने भर तक प्रधानमंत्री नहीं तय हो पाएगा, बनेगा कौन, तो इनको हम वोट क्यों दें? जब इनका परिवारवाद चल रहा है तो उनको वोट क्यों देंगे?
हम्म।
अच्छा ये बताइए, अपना वोट थोड़ी ना हम बेकार करेंगे। और जो हम बता रहे बीजेपी वोट क्यों देंगे, आप ये सवाल किसी मिलिट्री के जवान से कीजिए, वो खुद बताएगा क्यों देंगे वोट बीजेपी को। सबसे बड़ा मुद्दा सुरक्षा। आज से दस साल पहले आप देखते थे कि बैग मत छुइए, इसमें लावा बम हो सकता है, लावारिस बम मच्छी। आज वो सब गायब हो चुका है, आतंकी हमले बंद हो चुके हैं सब। क्यों बंद हो चुके हैं? सब कांग्रेस कराती थी ना पहले।
लेकिन सुरक्षा के मामले में अगर मैं कहूँ तो अभी भी लड़कियां सुरक्षित तो नहीं है बीजेपी के भी सरकार में।
जी ऐसा नहीं है मैम, वो विपक्ष पार्टी की चाल होती है, वो कुछ भी करा सकते हैं, कुछ बता सकते हैं, ठीक है। रही बात मणिपुर में, मणिपुर में कांड कराया गया था, हुआ नहीं था वो। आप मणिपुर की बात कर रहे हो, आप पश्चिम बंगाल को देख लीजिए, वहाँ कितनी सेफ है। यूपी में तो फिर भी सेफ है, पश्चिम बंगाल में कितनी सेफ है, उत्तराखंड में कितनी सेफ है, केरल में कितनी सेफ है, वहाँ के आंकड़े देख लीजिए एक बार आप।
अच्छा, आपका महंगाई को लेकर के क्या कहना है? जैसे लोगों ने कहा है कि कांग्रेस के समय में या समाजवादी के समय में महंगाई नहीं थी, लेकिन बीजेपी के समय में महंगाई बहुत बढ़ गई है, तो आपका उसको लेके क्या कहना है?
पहले मैं आम आदमी आम आदमी कितना कमाता था? सौ रुपये, आज पाँच सौ कमा रहा है। दस साल पहले किसी पास स्मार्टफोन था? नहीं था। दस साल पहले किसी के पास बाइक थी? नहीं थी। आज घर में दो दो बाइक हैं, प्लस उसमें तेल डालाने का पैसा भी आ रहा है। कहाँ से महंगाई हो गई मैम, मुझे बताइए कहाँ से महंगाई है? पहले किसी के पास स्मार्टफोन नहीं होता था, स्मार्टफोन चला रहा है, गाड़ी से चल रहा है, तेल डला रहा है, दो दो गाड़ी से चल रहा है, एक गाड़ी से नहीं है। चार पहिया खरीदने का सपना देख रहा है। अगर दस रुपये दारू में बढ़ जाते तो कोई महंगाई नहीं है, दस रुपये आटे में बढ़ जाते तो महंगाई है। कहाँ से महंगाई हो गई?
चलिए जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। देखते रहिए News Jungal ऐसे ही रोचक जानकारियों के लिए। धन्यवाद।